हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope के बहुत अच्छे हैं गाइस। तो वो आपके पर्सन की एनर्जी देखते हैं। फिर से मैं बता दूं एक बार, कलेक्टिव होती है, जनरल होती है, तो कीप एन ओपन माइंड, बिल्कुल भी आपको जज नहीं करना है। अगर आपसे मिलती है तो देखो, कोई गाइडेंस आपके लिए है बिल्कुल, तो पूरी रीडिंग देखो, कहीं ना कहीं आपको इसमें डिवाइन की कुछ, डिवाइन की कुछ भी मैसेज या एंजल्स के कोई भी मैसेज आपको मिल सकते हैं। ओके, तो आपके पर्सन की करंट सिचुएशन क्या है, क्योंकि न्यू मून की एनर्जी आ रही है और स्टार्ट हो चुकी है, तो देखते हैं कि आपके पर्सन की क्या एनर्जी है, क्या फील कर रहे हैं वो आपके लिए, ये भी देखेंगे। तो एनर्जी देख लेते हैं। जस्टिस, दो कार्ड ऐसे निकालते हैं, page of cups, okay, the magician, ये कार्ड अपने आप से आ गया, एट ऑफ वॉन्ड्स, इसके पर्सन की क्या एनर्जी है, इसके पर्सन की energy, please help me divine, the hermit, okay, two of wands, three of wands, two and three, and three of swords, ace of swords and the lovers. Okay, तो आपके पर्सन की एनर्जी अगर मैं बताऊं अभी क्या चल रहा है उनकी लाइफ में, बट ऑन the deck है सेवन ऑफ कॉइन्स। कंफ्यूजन तो क्रिएट कर रखा उन्होंने इस कनेक्शन को लेके। रैंडम अगर मैं कार्ड निकाल तो टेम्परेंस की एनर्जी है, कहीं ना कहीं आपके पर्सन अवेकन हो रहे हैं, बैलेंस लेकर आ रहे हैं, बैलेंस लेकर आ रहे हैं, सोच रहे हैं, बट कंफ्यूजन है क्योंकि चीज़ें समझने में, संभलने में बहुत वक्त लगता है। कोई जल्दी समझ जाता है, कोई देर से समझता है, कोई समझना ही नहीं चाहता, समझ के भी नहीं समझना चाहता। तो वही कुछ लोगों के, आपकी जो कुछ के पर्सन है, ऐसा मेरे को फील हो रहा है कि वो समझ के भी नहीं समझना चाह रहे हैं, ऊपर चढ़ना चाहते हैं, ऊपर मतलब कि अपनी ग्रोथ में आगे बढ़ना चाहते हैं, अपने गोल तक पहुंचना चाहते हैं, इस कनेक्शन को क्या कहते हैं, पूरी तरह से क्लैरिटी उनको मिलती मिलते वो उस चीज़ को डिनाइल में चले जाते हैं। ये मैं कहना चाह रही हूँ, यानी कि उस सीढ़ी से देखो ये बंदा चढ़ रहा है, चढ़ते चढ़ते क्या होता है, थ्री ऑफ सॉर्ड, इसके बाद ही आया, फिर से स्टक हो जाता है इंसान। तो कहीं ना कहीं ये एनर्जी है अभी फ़िलहाल कि क्लैरिटी तो उनको मिलेगी गाइज, इस कनेक्शन में बिल्कुल मिलेगी, क्योंकि एस ऑफ सॉर्ड और the lovers का कार्ड है। एस ऑफ सॉर्ड की एनर्जी है, द लवर्स की एनर्जी, क्योंकि ये कनेक्शन जो है बहुत ही स्पिरिचुअल है, सोलमेट या ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो सकता है बिल्कुल, कार्मिक तो ये बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जस्टिस है यहाँ पर, डिवाइन टाइमिंग है, जस्टिस है, जस्टिस वो चाहते हैं आपके पर्सन और मिलेगा। टू ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, क्योंकि जो आप दोनों हैं आप दोनों ही फिफ्टी फिफ्टी हैं, यानी कि आप एक हैं। ट्विन फ्लेम की एनर्जी मेरे को यहाँ पर लग रही है गाइस। इस इंसान को देख सकते हैं, ये एक दो मुँह दिख रहे हैं लेकिन शरीर एक है, यानी कि शरीर पूरी तरह से एक तरह से एक तरह की सोच है, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी, यानी कि मिरर हैं आप एक दूसरे के, है ना। यानी कि मिरर में अगर आपको कुछ दिख रहा है तो वो आपको उल्टा दिखेगा, यानी कि कुछ भी अक्षर है तो वो उल्टा दिखेगा। कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें मिररिंग हो रही हैं और कुछ चीज़ें आपकी सेम है। ओके, यहाँ पर ये एनर्जी है, ठीक है। एक सेकेंड गाइस। हाँ जी दोस्तों, तो मैं कह रही थी कि आपके पर्सन कहीं ना कहीं आप भी और आपके पर्सन की सोच कहीं ना कहीं मैच होती है, लेकिन कुछ चीज़ों में मैच नहीं होती है। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है तो आपको हंड्रेड परसेंट करना है। हंड्रेड परसेंट आपकी सोच मिल, मिलनी चाहिए। कहीं ना कहीं अनकंडीशनल लव की एनर्जी है, कनेक्शन जो है ये अनकंडीशनल होता है और ये जो फ्रिक्वेंसी है आपकी मैच होनी चाहिए। होती नहीं है, सबके विचार सबकी कंडीशनिंग अलग होती है। जब हम इनकारनेट होते हैं, जिस भी फैमिली को चूज़ करते हैं तो सबकी एनर्जी एक जैसी नहीं होती। कंडीशनिंग जहाँ पे जैसे माहौल होता है वैसे पला बड़ा होता है वो, तो फिर वही मेंट आपका मेंटल लेवल अलग है, उनका उनका मेंटल लेवल अलग है, आपका दिमाग अलग चलता है, उनका अलग चलता है, ठीक है ना। आपका पर्सन बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है तो आप बहुत ज़्यादा दिल से सोचते हैं, ओके, बहुत ज़्यादा इमोशनली आप एक दूसरे से अटैच हैं, नो डाउट। लेकिन यहाँ पर आपके पर्सन की एनर्जी ये है कि थोड़ा सा कहीं ना कहीं सोल उनकी अब ये कह रही है कि भाई तू जाग जा, अब थोड़ा सा संभल जा, संभल और आगे बढ़। यानी कि इस शरीर को लेके, इस बाहरी की दुनिया को लेके ज़्यादा घुस मत, इस माया में आप तो जाग जा और थोड़ा सा अपनी सोल लेवल पे, अपने सोल को समझ, अपनी आत्मा से कनेक्ट हो। यहाँ पर ये the hermit की एनर्जी है, रिग्रेट की भी एनर्जी, थोड़ा सा आपके पर्सन कहीं ना कहीं रिग्रेट की भी एनर्जी है। जो आपके साथ हुआ, आपके बीच में हुआ, कहीं ना कहीं वो रिग्रेट भी कर रहे हैं इस चीज़ को, थोड़ा शर्मिंदा भी हैं। बट इसके साथ साथ एट the same time वो ये भी सोच रहे हैं कि ये तो कुछ अलग ही बात है, कुछ अलग ही कनेक्शन है, हम दोनों में जो भी कंपैटिबिलिटी है, केमिस्ट्री है, वो अलग ही है। एक दूसरे से बिल्कुल आप मिलते हैं बट कहीं ना कहीं थोड़ा सा अलग सोचते हैं। लेकिन ऐसा तो नहीं कि हर एक इंसान बिल्कुल एक जैसा सोच सकता है, नहीं सोच सकता यार, इम्पॉसिबल है। लेकिन एनर्जी, एक एक अच्छी वाइब्स, एक अच्छी विचार है ना, एक अच्छी सोल के अंदर जो एक अच्छी सोल होती है, डिवाइन सोल होती है, किससे कहते हैं डिवाइन सोल? जो प्योर होती है, प्योरिटी में रहती है। तो कहीं ना कहीं आप इस कनेक्शन में हैं, लेकिन वो जो प्योरिटी में आने वाली बात है वो कहीं ना कहीं अब प्रोसेस में है। प्रोसीजर लंबा है, प्रोसेस में है, तो वक्त लगेगा आपके पर्सन को भी, थोड़ा सा स्पेस दीजिए उनको, टाइम दीजिए। तो कहीं ना कहीं मजीशियन की एनर्जी है, आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें अप्लाई कर रहे हैं वो आपको कि भाई ये मिल जाए, क्योंकि दिल तो उनका टूटा है बहुत बुरी तरीके से। स्टक हो जाते हैं कहीं ना कहीं, आपसे बात करना चाहते हैं और आपसे जब बात करेंगे तो बहुत अच्छे से करेंगे, क्योंकि द लवर्स की एनर्जी है। आपसे बात करेंगे नो डाउट, क्योंकि यहाँ पर मैंने कार्ड निकाला, नाइट ऑफ सॉर्ड की एनर्जी है। अब आगे अगर आप सोल की एनर्जी में गाइज, अगर आप अच्छा सोचते हैं अपने पर्सन के लिए या अपने लिए, या आपने ईश्वर पे सरेंडर कर रखा है इस चीज़ को और आप अपने तरफ फोकस है, अपने काम की तरफ, अपने आप पर, अपने सेल्फ लव में, अपने लिए काम कर रहे हैं, अपने आप को अपग्रेड कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये एनर्जी है कि वो उनकी लाइफ में कुछ भी चल रहा हो, कुछ भी कैसी भी परिस्थिति क्यों ना हो, दिल टूटा हो, कुछ भी हो, बहुत जल्दी यानी कि उनकी जर्नी बहुत फास्ट हो, हो जाएगी और वो बिल्कुल उनके अगेंस्ट जैसी भी सिचुएशन रहेगी वो उसके अगेंस्ट आपके पास, आपके टूवर्ड्स आने के लिए रेडी रहेंगे। यानी कि परिस्थिति कैसी भी है उसको चीर कर आने वाले हैं। <laughs> ठीक है, ये एनर्जी है गाइस, और इससे अच्छी एनर्जी तो हो ही नहीं सकती पेज ऑफ कप्स, क्योंकि आपके लिए बहुत ही इमोशनल हो रहे हैं वो, बहुत ज़्यादा इमोशनल मेरे को यहाँ पे फीलिंग आ रही है और काफ़ी क्रेविंग वाली एनर्जी है, आपको बहुत मिस भी कर रहे हैं क्योंकि आगे आने वाले दिनों में रीयूनियन की एनर्जी गाइस, और ये मेरे को कहाँ, बहुत ज़्यादा डाउनलोड हो रहा है। ये ना यांग की एनर्जी है, ट्विन फ्लेम कनेक्शन है गाइस, ये बहुत लोग यहाँ पर ट्विन फ्लेम कनेक्शन में है। यिन एंड यांग बिल्कुल यहाँ पर ये एनर्जी है आपके पर्सन और आपके अंदर ये एनर्जी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, तो बिल्कुल बैलेंस होगी और ये बैलेंस हो रही है। कमिटमेंट, ओके, कमिटमेंट देंगे, कमिटमेंट देना चाहते हैं वो, लेकिन छुपा रहे हैं, हाइड कर रहे हैं, कोई परिस्थिति उनकी ऐसी है और आपको भी थोड़ा सा संभल के रहना है, चीज़ों को आ, सोच समझ के चलना है, है ना, बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करना है, विजडम के साथ चलना है। कनेक्शन, बिल्कुल कनेक्शन फील कर रहे हैं आपके पर्सन। मैंने बोला ना कनेक्शन को क्लैरिटी मिल रही है उनको, फील कर रहे हैं, तो आपको बस थोड़ा सा पेशेंटली हैंडल करना है चीज़ों को। स्पिरिचुअल मेच्योरिटी के साथ आगे बढ़ रहे हैं आप दोनों, बहुत अच्छे से बढ़ रहे हैं, तभी ये एनर्जी आई है। और भाई डिस्टॉर्टेड फेमिनिन, आपके अंदर भी ये फेमिनिन एनर्जी डिस्टॉर्टेड हो सकती है, आपके पर्सन के अंदर भी, तो कहीं ना कहीं बैलेंस हो रहा है। यिन एंड यांग यहाँ पर आए तो ये चीज़ें बैलेंस हो रही हैं और ये चीज़ें जब बैलेंस हो जाएंगी तो फिर वो चीज़ें अपने आप ही कनेक्ट होती हैं, ऑटोमेटिकली कनेक्ट होती हैं, है ना। आपके पर्सन आपके टूवर्ड्स यानी कि अट्रैक्ट होते हैं, वो सोल अट्रैक्ट होती है वो, है ना। तो ये चीज़ें हैं, एस ऑफ कप्स है यहाँ पर, ठीक है? एस ऑफ कप्स की एनर्जी है, काफ़ी अच्छी एनर्जी है और बहुत ही प्यार वाली एनर्जी है। टेन ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी है, आपके पर्सन कहीं ना कहीं इस दुविधा से, इस परेशानियों से, इस स्टकनेस से बाहर निकलेंगे और आप भी, और बहुत ही ब्यूटीफुल मीटिंग आपकी होगी। बात करेंगे आप लोग, मिलेंगे, मेरे सीधे मेरे से एकदम से निकला मीटिंग होगी, बिल्कुल होगी। कमिटमेंट यहाँ पर है, ये ना नियंग है, कनेक्शन है, बिल्कुल फील कर रहे हैं। एस ऑफ कप्स की एनर्जी है, भर भर के प्यार की ये जो सौगात है आपको भगवान देंगे, ये रिवॉर्ड आपके लिए है already. I feel shattered about this situation, थोड़ा सा कंफ्यूज हैं, थोड़ा सा ब्रोकन, यानी कि कहीं ना कहीं उनका दिल टूटा है, होल्डिंग बैक, ठीक है, क्योंकि वो ये, यहाँ पर भी मेरे को ये एनर्जी आ रही कि हो सकता है कि वो सोच रहे, वो उनके दिमाग में ये आ रहा हो कि भाई मैं स्थिति जो भी, परिस्थिति जो भी रही थी उसको मैं अच्छे से हैंडल कर सकता था, अच्छे से उस चीज़ को सुलझा सकता था, है ना। और लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, तो कहीं ना कहीं वो गिल्ट में भी हैं। गिल्ट यानी कि हर्मिट के मोड पे है, सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, गिल्ट में हैं, रिग्रेट की एनर्जी है। I don't want to run any more, तो वो रन नहीं करना चाहते अब, ठीक है, वो नहीं करना चाहते अब आपसे, आपसे बात करना चाहते हैं और परिस्थिति को सुधारना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर नाइट ऑफ सॉर्ड्स की energy, time, I am afraid it's too late to take action. और ये भी लग रहा है कुछ को कि मैं कहीं देर तो नहीं कर दी, कहीं आप आगे तो नहीं निकल गए, कहीं आप मूव ऑन तो नहीं हो गए, कहीं आपने शादी तो नहीं कर ली, कहीं आपने दूसरा अपना जीवन साथी तो नहीं चुन लिया। तो ये भी अगर आपके बीच में बातचीत नहीं हो रही है, ठीक है, तो बिल्कुल वो आपको वैसा ही दे, देखो चीज़ें क्या होती हैं कि आ, आपके पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि मैंने आपको हर्ट किया तो कहीं ना कहीं आप आगे निकल गए, आप उनसे भाग रहे हैं, है ना। और दूसरा ये कि इक्वली गिव एंड टेक देना चाहते हैं, जैसा आपने दिया ऐसा वो आपको देना चाहते हैं। बहुत ही प्यारा कार्ड है ये, रेसिप्रोसिटी, यानी कि वो वैसा ही देंगे जैसा आपने दिया, रेसिप्रोकेट, है ना। तो ये चीज़ आपकी पर्सन की लाइफ में, यानी कि उनकी सोच, उनकी जो फीलिंग्स हैं, कहीं ना कहीं ये सोच रहे हैं कि जब चीज़ें बहुत ज़्यादा हाथ से निकल गई थी उनके कि अब मैं संभाल नहीं सकता, संभाल नहीं सकती, तो वो भाग गए, रन कर गए, है ना। लेकिन अब वो नहीं रन करना चाहते। I don't want to run any more. दूसरा ये आया कि escape, I left when things got hard. तो यानी कि अब अब वो बता रहे हैं कि भाई चीज़ें ऐसे ख़राब हो गई थी इसलिए भागा मैं, भागी छोड़ के चीज़ों को, है ना, रन मैंने रन किया चीज़ों से, बट अब मैं नहीं करना चाहता क्योंकि सोल टाई, आप एक ही सोल है, I always feel connected to you. तो वो फील करते हैं कि आपसे कनेक्टेड हैं ऑलवेज, ऑल द टाइम, वो they are feeling connected with you.
तो बिल्कुल ये बात है गाइज, और इसमें आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। बस आप अपने लाइफ में, अपनी जर्नी में आगे बढ़िए, सब कुछ अच्छा होगा। हील कीजिए अपने आप को, अपने ब्लॉकेजेस, अपने इश्यूज़ को हील कीजिए। यहाँ पर मेन आपकी जर्नी में ब्लॉकेजेस ही हील करने होते हैं। वर्कोहॉलिक, आगे आने वाले दिनों में आप बहुत ज़्यादा अपनी सेल्फ वर्थ को समझेंगे। काम जो भी चीज़ हो सकता है आप बहुत बिजी हो, विजडम के साथ तो आपको चलना ही है, ईश्वर भी आपके साथ हैं, तो बिल्कुल अपना विवेक के साथ काम लीजिए। अगर अगर आप परेशान हैं तो बिल्कुल आप जो भी प्रेयर कर रहे हैं वो सुनी जा रही हैं, जो भी लोग आपको परेशान कर रहे हैं। और डेस्टिनी, यस, आपके पर्सन को कहीं ना कहीं आप दोनों को ये बात तो क्लियर हो गई है कि ये मेरा डेस्टाइन पर्सन है, ठीक है। और किसी प्रकार की कोई भी गिल्ट है आपको या आपके पर्सन को, तो वो दूर होगा। इनसे भी देख लेते हैं क्या है। कार्ड आया है स्प्रिंग। तो यस, ये स्प्रिंग का जो मौसम होता है उसमें नए फूल नए पत्ती आते हैं, तो बिल्कुल एक नई शुरुआत, रिन्यूअल, एक नई शुरुआत आपकी लाइफ में आ रही है बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से। और जो चीज़ें बीत गई तो वो बात गई, और बहुत अच्छी ये जो साइकिल आपकी है कंप्लीट हो रही है। कहीं ना कहीं फुल मून पे आपको ये चीज़ आपको न्यू मून पे पता चल जाएगी। इंक्यूबेशन, आपको इस टाइम पे अपने आप को प्रोटेक्ट रखना है नेगेटिविटी से, नेगेटिव विचारों से, ठीक है। और किसी पर अगर आप उंगली करते हैं तो सारी उंगलियां, अगर एक उंगली करते हैं तो बाकी उंगली आपके ऊपर भी है, आपकी तरफ इशारा करती है। तो किसी को जज यानी कि जज नहीं करना है, जजमेंटल नहीं बनना है। प्रॉस्पेरिटी बिगिंस, बिल्कुल ये प्रॉस्पेरिटी आपकी लाइफ में, ये अबंडेंस आपकी लाइफ में यहाँ पर दस्तक देगी। बिल्कुल आप क्लियरेंस यानी कि सफाई चल रही है गाइस, होने दो, साफ सफाई चल रही है आपकी सोल पर से जो भी लेयर्स है कहीं ना कहीं उतर रही हैं, आपकी लाइफ से जो भी कार्मिक है वो रिमूव हो रहे हैं, रिलीज हो रहे हैं। तो बिल्कुल आ, उनको let them release from your life, है ना। तो आप ही के लिए अच्छा होने वाला है। तो अभी के लिए गाइज इतना ही, अपना ख्याल रखो और बहुत अच्छी एनर्जी है गाइज, क्लेम it और God bless you all. Radhe Radhe.